बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे चैप्टर टेन का, class 10 का जो टॉपिक है 13.9 Application of electrostatic, इसको डिस्कस करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैपेसिटर को डिस्कस किया था। आज उसके दो एप्लीकेशन है इलेक्ट्रोस्टैटिक के, air cleaner and spray painting, powder painting का फिनोमेना किस तरह होता है उसको डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो एयर Electrostatic air cleaner है वो किस तरह वर्क करता है। बेसिकली Electrostatic air cleaner होता क्या है? Air cleaner एक डिवाइस होती है जो कि वर्क करती है on the phenomena of electrostatic, कि किस तरह चार्जेस जो है वो उसके ऊपर इंड्यूस होते हैं वो हम देखेंगे। और air cleaner को एयर फिल्टर भी कहते होते हैं। बेसिकली ये किस लिए यूज़ होता है, इसके नाम से ज़ाहिर है कि एयर को क्लीन करने के लिए, या फिर कोई ऐसी हैवी इंडस्ट्रीज़ वगैरह हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा एयर जो है वो पोल्यूशन बहुत ज़्यादा काज हो रही है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि एयर को क्लीन करने के लिए पावर प्लांट्स में जो है वो ये डिवाइस हम यूज़ कर लेते हैं, ताकि अगर एटमॉस्फेयर में जितनी भी एयर जाए तो वो क्लीन उस डिवाइस में से निकल के एयर में जब एटमॉस्फेयर में जाएगी तो वो क्लीन होके आउट हो जाएगी। तो अब हम देखेंगे air cleaner is used in home to relieve the discomfort of the allergy sufferer. Air mix with the dust and pollens. ठीक है, एयर में डस्ट के पार्टिकल, पोलन के पार्टिकल्स होते हैं, वो किस तरह डिवाइस में इंटर होते हैं। हम सबसे पहले यहाँ पे जो air cleaner है उसकी फ़िगर देखते हैं। यहाँ पे आपको Electrostatic air cleaner की फ़िगर नज़र आ रही है। इस फिगर में अगर आप चेक करें तो ये हमारे पास दो मेटेलिक की प्लेट्स हैं, एक ये मेटल की प्लेट है और एक ये मेटल की प्लेट है। और इन दोनों मेटल की प्लेट्स को अगर आप देखें तो ये वाला जो साइन होता है ये ग्राउंड का साइन होता है। बेसिकली ग्राउंड का फंक्शन क्या होता है कि ग्राउंड को हम लोग रखते होते हैं ज़ीरो पोटेंशियल पे। तो इन दो जो प्लेट्स हैं, मेटेलिक की प्लेट्स हैं, इसको हम लोगों ने ज़ीरो वोल्ट पे रखा हुआ है, मींस कि ये जो है वो लोअर पोटेंशियल पे होंगी। ठीक है, तो जब ये लोअर पोटेंशियल पे होगी, आपने बैटरी पढ़ी हुई है कि बैटरी का एक पॉजिटिव टर्मिनल होता है और एक नेगेटिव टर्मिनल होता है। ठीक है, और इस वाले टर्मिनल को हम हायर पोटेंशियल कहते होते हैं और ये वाला जो टर्मिनल होता है जो कि ग्राउंड होता है उसको हम क्या कहते हैं, लोअर पोटेंशियल कहते हैं। तो इस इस फिगर में भी यही होगा कि यहाँ पे हमारे पास हम क्या करेंगे कि इन दोनों मेटल की जो प्लेट्स हैं इसको हम लोगों ने लो पोटेंशियल पे रखा हुआ है, यानी ज़ीरो वोल्ट सप्लाई किया हुआ है। तो ज़ीरो वोल्ट सप्लाई करने की वजह से इन दोनों मेटेलिक की प्लेट्स के ऊपर कौन सा चार्ज एकमुलेट हो जाएगा, क्योंकि लो पोटेंशियल पे है तो इन दोनों के ऊपर जो है वो नेगेटिव चार्ज अपीयर हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोगों ने यहाँ पे दरमियान में अगर आप देखें तो वायर गैस या फिर वेब रखी हुई या फिर जाली वगैरह रखी हुई है। ठीक है, तो इसका मकसद क्या होता है कि यहाँ से इनलेट से अगर हम चेक करें तो इनलेट क्या है कि यहाँ से सारी की सारी जो एयर है वो जिसमें डस्ट के पार्टिकल्स हैं, ठीक है, वो एयर जो है वो यहाँ से इंटर हो रही है। अब वो एयर जो है वो सबसे पहले पास की जाएगी ये वायर जो हमने यहाँ पे दरमियान में रखी हुई है। तो अगर आप देखें कि इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन के अकॉर्डिंग अगर इन दोनों मेटेलिक की प्लेट्स के ऊपर जो है वो नेगेटिव चार्ज है तो वो वायर जो जाली या वेब जो हम लोगों ने दरमियान में रखी हुई है between these two metallic plate, electrostatic induction के फिनोमेना के अकॉर्डिंग इस वायर गैस के ऊपर जो है वो कौन सा चार्ज आ जाएगा, इसके ऊपर जो है वो पॉजिटिवली पॉजिटिव चार्ज अकमुलेट हो जाएगा। अब यहाँ से इनलेट के ज़रिए जब एयर जो है वो इस डिवाइस में इंटर होगी तो सबसे पहले वो पास होगी दिस मैश में से पास होगी, ये जाली में से पास होगी। तो जब इस जाली में से एयर जो है वो पास होगी और इससे आउट होगी तो ऑब्वियसली आउट होने के बाद इसके ऊपर कौन सा चार्ज आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। यानी air mix with dust and pollen when enter in this device across the positively charge mesh, so when air contact with this mesh so this uh, air has a positive charge. तो यहाँ पे अब एयर के पार्टिकल्स जो थे जिसमें डस्ट के पार्टिकल उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गए हैं, ठीक है। उसके बाद ये क्या होंगे कि जब उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा तो यहाँ पे अगर आप साइड पे देखें तो साइड पे जो मेटेलिक की प्लेट्स हैं उनके ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज है। यानी ये जो एयर के पार्टिकल्स है when they pass through this negatively charge mesh तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो हम लोगों ने पढ़ी है कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो होती है वो एग्जिस्ट करती है बिटवीन टू अनलाइक चार्जेस, यानी पॉजिटिव चार्जेस और नेगेटिव चार्जेस। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि कौन सी, क्योंकि एयर के पार्टिकल डस्ट के पार्टिकल के ऊपर जो है वो पॉजिटिव चार्ज आ गया था और जो मेटेलिक की दोनों प्लेट्स हैं उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, तो ऑब्वियसली इनके दरमियान में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है वो एक्ट एग्जिस्ट करेगी between the positively charge particles in air and the negatively charge mesh. So this causes the particle to deposit out on the surface of the mesh. अब इसके रिजल्ट में क्या होगा, जितने भी पॉजिटिव पार्ट डस्ट के पार्टिकल थे उनके पॉजिटिव चार्ज आने की वजह से वो इस मेटेलिक प्लेट, ये जो मैश या प्लेट्स रखी हुई इसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाएंगे और अट्रैक्ट होने के बाद वो न्यूट्रलाइज हो जाएंगे, जबकि यहाँ से जो क्लीन एयर है वो आउटलेट के ज़रिए जो है वो आउट हो जाएगी। तो इस प्रोसेस के ज़रिए जो है वो हम अगर देखें एयर में जितनी भी हाई परसेंटेज के अगर ज़र्रात हैं, ठीक है, जो कि डस्ट के पार्टिकल्स हैं, तो इस प्रोसेस के ज़रिए हम उनको ईज़िली जो है वो रिमूव कर सकते हैं। तो ये हम लोगों ने देख लिया इलेक्ट्रोस्टैटिक air cleaner का फंक्शन हम लोगों ने देख लिया कि किस तरह वर्क करता है। उसके बाद हम देखेंगे कि इलेक्ट्रोस्टैटिक जो पाउडर पेंटिंग है वो किस लिए यूज़ करते होते हैं। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पाउडर पेंटिंग क्या है कि automobiles manufacturer use the static electricity to paint new cars. तो ये जो पाउडर पेंटिंग का या स्प्रे पेंटिंग का फंक्शन है ये ज़्यादातर जो ऑटोमोबाइल के मैन्युफैक्चरर्स होते हैं वो यूज़ करते होते हैं कि अगर कोई भी जितनी भी गाड़ियां हैं या कितनी और भी कोई भी ऑब्जेक्ट्स हैं अगर उनको आप लोगों ने पेंट करना है तो उसको किस तरह पेंट किया जाता है वो हम देखेंगे। उसके लिए सबसे पहले जिस स्प्रे से उस कार की बॉडी को हम पेंट करते होते हैं उसे हम स्प्रे गन कहते हैं, ठीक है। और स्प्रे गन के अंदर हम क्या यूज़ करते हैं, पेंट यूज़ करते हैं। वो वाला पेंट जिस जो आपने गाड़ी जिससे आपने गाड़ी को पेंट करना है, किसी भी कलर का वो पेंट हो सकता है या पेंट के अंदर ऑब्वियसली केमिकल्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जिस बॉडी को कार ऑफ द बॉडी को आपने पेंट करना है, एक तो ऑब्वियसली हमें उसको चार्ज करना पड़ेगा पहले, और उसके बाद जो स्प्रे गन में आप पेंट यूज़ कर रहे होगे उसको भी चार्ज करना पड़ेगा, ठीक है। यानी।
पेंट की body paint and the body of the car is first जो है उसको हमें चार्ज करना पड़ेगा, लेकिन दोनों के ऊपर जो चार्ज है वो अपोजिट होना चाहिए, ठीक है। वो किस तरह होगा वो हम यहाँ फिगर से देखते हैं। ये अगर आप देखें तो आपको फिगर नज़र आ रही है, ठीक है। ये एक पर्सन है जिसके हाथ में स्प्रे गन है और ये स्प्रे गन के साथ उसकी हाई वोल्टेज जिसको सप्लाई किया हुआ है, पावर सप्लाई है और एयर हाउस है जहाँ से वो आ, जो पेंट है वो इस स्प्रे गन में इंटर हो रहा है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे देखें कि जो ऑब्जेक्ट हमने ये रखा हुआ है ये बॉडी ऑफ द कार है और उसको किसी भी स्प्रे बूथ, ये पूरा जो फंक्शन है इसे स्प्रे बूथ कहते होते हैं, ठीक है, जहाँ से गाड़ियों को स्प्रे किया जाता है। तो अब यहाँ पे अगर हम चेक करें तो जो पेंट है, पेंट को आपने क्या करना होगा, ऑब्वियसली पेंट को पहले चार्ज करना होगा। पेंट को यहाँ पे किस तरह चार्ज किया हुआ है, पॉजिटिव चार्ज कर दिया, ठीक है, यानी पेंट के ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, पॉजिटिव चार्ज, क्लियर। और उसके बाद यहाँ पे उसको पॉजिटिव चार्ज कैसे आया, क्योंकि हमने पढ़ा है कि हमने उसको ना इलेक्ट्रिक पोटेंशियल या वोल्टेज सप्लाई करनी है। ये हाई वोल्ट केबल जो है उसको सप्लाई के ज़रिए जो है उसको बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज मिल रही है, जिसकी वजह से पेंट के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया है। और सर्किट कंप्लीट करने के लिए, जैसे अब देखिए करंट हमने पढ़ा है कि करंट या जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है वो उस वक्त डेवलप होता है जब सर्किट हमारे पास कंप्लीट होता है। तो अगर जो पेंट है के उसके ज़रिए, केबल के ज़रिए अगर हमने उसको पॉजिटिव सप्लाई कर दिया तो यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट है, जो कार है, अगर आप उसको देखें तो उसको यहाँ पे ग्राउंड पे रखा हुआ है, ठीक है, यानी कार की जो बॉडी है वो ग्राउंड पे, ग्राउंड का मतलब है वो ज़ीरो वोल्ट पे है, ठीक है। तो ज़ीरो वोल्ट का मतलब है लो पोटेंशियल पे, पोटेंशियल पे, तो इसीलिए जो ऑब्जेक्ट है, जो कार है, उसके ऊपर कौन सा चार्ज आ गया, नेगेटिव चार्ज आ गया, क्लियर। और जो पेंट है उसके उसके उसमें क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। अब क्या होगा कि यहाँ, और हमने दूसरा क्या किया हुआ है कि जो स्प्रे गन है उसका जो नोज़ल है, ठीक है, उसका एरिया हम लोगों ने बहुत स्मॉल रखा हुआ है। तो एरिया अगर उसका स्मॉल होगा तो हमने प्रेशर का फार्मूला पढ़ा है, एरिया के साथ उसका क्या रिलेशन होता है, इनवर्स रिलेशन होता है, क्लियर। तो जब एरिया हमने उस स्प्रे गन का, उस नोज़ल का कम रखा हुआ है, तो इसीलिए ज़्यादा प्रेशर के साथ जो है वो पेंट वहाँ से इजेक्ट होगा और बॉडी ऑफ कार के साथ जो है वो स्टिक हो जाएगा। वो स्टिक कैसे होगा, क्योंकि जो सारे के सारे पेंट के चार्जेस हैं उनके ऊपर सेम चार्ज है, पेंट के पार्टिकल्स जो हैं उनसे उनके ऊपर सेम चार्ज है, तो इसीलिए सारे के सारे जो पेंट के पार्टिकल्स हैं उनके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होगा और उनके दरमियान में कौन सी फोर्स होगी, म्यूचुअल रिपल्शन होगी, ठीक है। यानी जो चार्ज पार्टिकल्स हैं they are pushed out of the nozzle and form a fine mist which is attracted toward the oppositely charged car and are evenly distributed on the surface of the object. यहाँ से चार्ज जो है वो स्प्रे जो पेंट है वो इन इजेक्ट हो रहा है और सामने जो बॉडी रखी हुई है वो कौन सी ऑपोजिट चार्ज है, तो इसीलिए इन दोनों के दरमियान में क्या होगी कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी, जिसकी वजह से जो पेंट है वो ईजिली उस कार के ऊपर जो है वो car body of the car के ऊपर ईजिली स्टिक हो जाएगा और हम उसको इवनली डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे जब एक दफ़ा कार जो है वो पेंट जो है वो सूख जाएगा।
ठीक है। तो म्यूचुअल रिपल्शन किधर होगी? म्यूचुअल रिपल्शन जो है वो बेसिकली किधर होगी, जो स्प्रे के पेंट के पार्टिकल्स हैं उन सब के ऊपर सेम काइंड का चार्ज है, तो इसीलिए उनके मॉलिक्यूल के दरमियान में बहुत ज़्यादा रिपल्शन होगी। और दूसरा ये कि हमने एरिया भी बहुत कम रखा हुआ है, तो हाई प्रेशर के साथ म्यूचुअल रिपल्शन के साथ वो जो स्प्रे की नोज़ल है उसके साथ जो है वो बहुत ज़्यादा हाई स्पीड के साथ इजेक्ट होंगे, ठीक है। उस नोज़ल से हाई स्पीड के साथ जो है वो पेंट के पार्टिकल इजेक्ट हो जाएंगे। तो ये हम लोगों ने फंक्शन देख लिया कि powder painting का फंक्शन किस तरह होगा। एक दफ़ा पेंट जब सूख जाएगा तो वो एक स्मूथ लुक आ जाएगी और जो चार्जेस हैं, जो पेंट है, ठीक है, वो यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो ये वाला बहुत इफेक्टिव और एफिशिएंट और इकोनॉमिकल वे है। तो और लार्ज स्केल के ऊपर जो है हम ऑटोमोबाइल्स को इसी फिनोमेना, इसी जो हम लोगों ने ये वर्किंग पढ़ी है इसी के अकॉर्डिंग इसको हम पेंट करते होते हैं कार की बॉडी को। तो I hope कि ये लेक्चर जो है वो आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा कि किस तरह करना है। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे कि लाइटनिंग क्या होती है, some hazards of electric static electricity, कि स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी के क्या क्या नुकसानात हो सकते हैं और उससे हम कैसे महफूज रह सकते हैं। लाइटनिंग का फिनोमेना देखेंगे, फिर उसके बाद हम देखेंगे लाइटनिंग कंडक्टर हम क्यों यूज़ करते हैं, वो हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी कर दें।